हेलो दोस्तों, Roto and Paint Academy YouTube channel में आपका स्वागत है। इस चैनल पर मैं रोटो एंड पेंट की ट्यूटोरियल्स बनाता हूं। अभी हम लोग मॉड्यूल थ्री कर रहे हैं और इसमें मैं de-aging के बारे में बता रहा हूं। तो लास्ट क्लास में हमने देख रखा था कि यहाँ तक मैंने इसका de-aging कर लिया था, जो कि इस तरह का हमारा आउटपुट आ चुका था। ठीक है, यहाँ तक देख सकते हो इतना हमने de-aging कर लिया था। अब ये वाला जो एंगल में जो भी रिंकल्स है ना, इनको हमने यहाँ से ऐसा रिमूव किया था, लेकिन इसका रोटो करना बच गया था। ठीक है, तो इसका रोटो हम लोग एक बार कर लेंगे। तो रोटो करने के लिए मैंने सिलाउट का यूज़ किया। सिलाउट में यहाँ पे आप देख सकते हो ये सारे जो भी इस डायरेक्शन में रिंकल्स थे ना, इनको मैंने रोटो कर लिया है। यहाँ पे भी इस डायरेक्शन वाले को रिंकल्स को रोटो कर लिया है, इस वाले को रोटो कर लिया है, देखो यहाँ पे भी रोटो कर लिया है। अब इन सारे रोटो को पहले तो एक बार लेकर चले जाते हैं। मैं सबको सेलेक्ट करके file export Nuke 6.2 shapes and यहाँ पे देखो एस आर चीक टू ऐसा करके है ना, तो मैं आ, इसका नाम दे देता हूँ, ठीक है, कुछ भी फेस रोटो, ठीक है, फेस रोटो टू, ठीक है, ये मैं नाम दे देता हूँ, सेव। ना वापस से जाते हैं अपने न्यूक में, ठीक है, यहाँ पे मैं करता हूँ file insert comp nodes face two, कहाँ पे है हमारा, um, देखते हैं, Roto and Paint Academy master class three roto से फेस रोटो टू, ठीक है, मैं यहाँ से इसको इंसर्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे इस तरीके का हमारा है कुछ, तो हमें पहले ये ये वाले चाहिए ना, तो ये वाला चाहिए, ये वाला चाहिए, तो ये सब मेरा इस लेयर में है। मैं यहाँ से चिन लेयर यहाँ से कॉपी करता हूँ, इस वाले रोटो नोड में मैं ऐसा करके पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ से चिन लेयर में सिर्फ मुझे इस डायरेक्शन वाले चाहिए थे, तो मैं इन इस डायरेक्शन वालों को सिर्फ रखता हूँ। अब यहाँ से इसका मास्क ऐसे कनेक्ट कर देते हैं, तो इस तरीके से हमारा देखो, यहाँ से मैं करता हूँ वन, यहाँ से करता हूँ टू, देखो अब ये वाले सिर्फ रिंकल्स हमारे चले गए। ठीक है, यहाँ पे भी कुछ रिंकल्स हैं, अगर उनको भी रिमूव करना होता तो हम कर लेते, लेकिन उतना डिटेल में नहीं करने वाले। ठीक है, तो मेरे ख्याल से ना एक ये वाला भी रोटो मेरे को करना चाहिए था, मैं भूल गया शायद। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इसको डुप्लीकेट कर लेता हूँ, डुप्लीकेट, एंड यहाँ से मैं इसका मल्टी फ्रेम ऑन करके इसको ऐसे इधर खिसका लेता हूँ। हाँ, तो ये मेरा काम हो जाएगा। ये नीचे का जो भी आ, है वो डिलीट कर देता हूँ, ऊपर का भी मैं डिलीट कर देता हूँ, और मल्टी फ्रेम ऑन है तो मैं यहाँ से इसको इस तरीके से खींच देता हूँ। ठीक है, तो ये काफ़ी हद तक हमारा यहाँ तक हो चुका है, देख लो। अब मैं यहाँ से वन कर टू करता हूँ और अपने फुटेज से यहाँ से वन करता हूँ, तो देखो इतना हमने de-aging का काम कर लिया है। अब देखो इस तरीके का जो आ, भी हमारा रिंकल्स है इस डायरेक्शन में, हॉरिजॉन्टल इसको बोलेंगे। तो इसके लिए क्या करेंगे, देखो इसके लिए मैं कोई भी एक अपना ये वाला स्क्रिप्ट कॉपी करता हूँ। ठीक है, यहाँ से मैं करता हूँ कॉपी, नीचे आएंगे ऐसे करेंगे पेस्ट, यहाँ पे मैं इसको करता हूँ कनेक्ट, नाउ इसको सिंपली क्या करेंगे, यहाँ से देखो, यहाँ से देखो, दोनों को खोल लेंगे। यहाँ से मैं टू कर लेता हूँ, दोनों का खोला, ठीक है। अब देखो यहाँ से मैं देख रहा हूँ टू, यहाँ से वन, तो हमारा कौन सा वाला जा रहा है, अभी वर्टिकल जा रहा है, तो हमको इसको करना पड़ेगा ट्वेंटी, इसको करते हैं जीरो, और यहाँ पे करते हैं जीरो, यहाँ पे करते हैं ट्वेंटी। अब देखो ये वाला हमारा जो रिंकल्स था ना वो चला गया। देखो यहाँ पे भी ये वाला रिंकल्स हमारा चला गया। और देखो कहाँ कहाँ का जा रहा है, देखो आईज के पास के भी जो भी वर्टिकल इस डायरेक्शन में रिंकल्स थे ना वो चले गए। अब देखो यहाँ पे वैल्यू कम ज्यादा करके आप देख सकते हो कितना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे मैं वैल्यू चेंज कर सकता हूँ, ठीक है। तो दोनों सेम सेम रखते हैं, twenty like twenty five twenty five रखता हूँ तो मुझे खास, ठीक है, ये मुझे ठीक लग रहा है, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी। अब इसके लिए Roto अपने को चाहिए होगा, तो मैं कर देता हूँ यहाँ से एक Roto नोड लेंगे ऐसे, और यहाँ से जो भी वर्टिकल वाले हमारे है ना, जैसे कि ये वाला हो गया, ये वाला हो गया, ये दोनों कहाँ पे है, एक तो हमारे ये चिन लेयर में है, ठीक है। तो मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ चिन लेयर और इसमें करता हूँ पेस्ट, और ये इन सबको डिलीट कर देता हूँ। ओ my God, कुछ हो गया, ठीक है। इन सबको डिलीट कर देते हैं। और एक तो हो गया ये, दूसरा हमारा है ये वाला, ये हमारा है इस वाले में, लिप अपर लिप लेयर में। तो यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ, इसमें आके मैं दोबारा से पेस्ट कर देता हूँ, और एक्स्ट्रा जो भी हमारे हैं उनको मैं फिलहाल के लिए डिलीट कर देता हूँ। अब देखो यहाँ से मैं इसका मास्क कनेक्ट कर दूंगा, तो अब हमारा क्या जाएगा, ये सिर्फ देखो हॉरिजॉन्टल लाइंस यहाँ वाले चले गए। देखो यहाँ के भी मुझे थोड़े से हॉरिजॉन्टल लाइंस कम करना है। यहाँ पे ये देख रहे हो ना, ये माउथ पे, माउथ पे ये बहुत ज़्यादा है, तो मुझे यहाँ पे भी थोड़े से कम करने हैं, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, आ, देखूंगा वहाँ का कोई भी Roto एक मिल जाए मुझे। तो यहाँ का Roto मुझे ना ये वाला ठीक लग रहा है, तो ये हमारा ये एस आर चीक में है, तो मैं इसको ऐसा करके कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे आते हैं और इसमें मैं पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। बाकी जो भी एक्स्ट्रा है मैं उनको डिलीट कर दूंगा। और यहाँ पे क्या करेंगे ना, इनको ऐसे डिलीट कर देता हूँ, यहाँ पे इतना इतना पॉइंट्स को डिलीट कर देता हूँ मल्टी फ्रेम ऑन करके, और अपने हिसाब से यहाँ पे इसको एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। तो मैं ऐसे चाहता हूँ कि इसको ऐसे कर लूँ। ये होने के बाद मैं थोड़ा सा इसमें फेदर देके और इसका फेदर ना थोड़ा आगे तक ऐसे खींच लेता हूँ। अब देखो यहाँ पे ये वाला जो हमारा माउथ का है ना वो थोड़ा कम हो गया। मैं मैं चाहता हूँ थोड़ा और कम कर लूँ, ठीक है। इस तरीके से ये ठीक लग रहा है मुझे। अब देखो ये क्योंकि उस ट्रैक वाले लेयर में था तो ये हमारा प्रॉपर ट्रैक पे ही जाना चाहिए। हाँ देखो जा रहा है। अब देखो इस तरीके से ये यहाँ पे थोड़ा सा ये कम हो गया।
ठीक है, ये चलेगा अपना। आ, मुझे लगता है ये थोड़ा कम इसको करना चाहिए, मैं ना इसको थोड़ा पीछे कर लेता हूँ, मल्टी फ्रेम ऑन करके, ये ठीक रहेगा। चलो ये हमारा हॉरिजॉन्टल लेयर्स यहाँ तक का चला गया। अब देखो इस डायरेक्शन में कुछ रिंकल्स आपको दिख रहे होंगे, तो ये रिंकल्स भी हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। कंट्रोल सी कंट्रोल भी, यहाँ से मैं करता हूँ कनेक्ट वन टू, ठीक है, टू करते हैं तो ऐसा दिख रहा है, ठीक है। अब मैं इस डायरेक्शन में इसको रोटेट कर लेता हूँ। रोटेट करने के लिए ये वाला हमारा देखो ये वाला डायरेक्शन पे ना हमें हमारा सारा इस डायरेक्शन का रिंकल्स चला जा रहा है, ठीक है। तो ये तो हमारा काम हो गया। अब लेके आ जाते हैं अपना शेप, हमारा ये वाला शेप इस वाले लेयर में, तो मैं यहाँ से करता हूँ कॉपी, यहाँ से करता हूँ एक Roto नोड, इसमें कर लेता हूँ पेस्ट, इन सबको कर देते हैं डिलीट, इसको भी कर देते हैं डिलीट। अब देखो यहाँ से मैं वन करता हूँ, यहाँ से टू करता हूँ और यहाँ से ऐसे इसको कनेक्ट कर देता हूँ, तो सिर्फ यही वाला रिंकल्स हमारा जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा ऊपर का होठ पर का भी रिंकल्स चला गया। अब देखो ये कनेक्ट नहीं रहेगा तो यहाँ का भी देखो कुछ कुछ रिंकल्स जा रहा है, देख रहे हो यहाँ पे इस डायरेक्शन में। तो मुझे लगता है ना कि इनको रिमूव करने की जरूरत नहीं, ये मुझे ठीक लग रहे थे। अम, हम्म, हम्म, थोड़ा सा मेरे को वो भी चाहिए। मैं क्या करता हूँ ना, इसमें चिन का भी लेयर डाल देता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा कहाँ गया, ये वाला है ना, मैं इसमें डाल देता हूँ कॉपी एंड पेस्ट। यहाँ पे इन सब हमें चाहिए नहीं, ये भी चाहिए नहीं, ये भी नहीं चाहिए और ये भी नहीं चाहिए। अब देखते हैं यहाँ से टू, यहाँ से वन, देखो यहाँ का भी इस डायरेक्शन वाले सारे रिंकल्स चले गए। मैं यहाँ पे इसका ना थोड़ा सा डिटेल बढ़ा देता हूँ कि वापस नहीं नहीं ऊपर वाले भी हमारे खराब हो जाएंगे, ठीक है, मैं इतना ही रहने देता हूँ। तो ये देखो ये हमारा ये वाला टोटल हो गया। अब देखो मैं वन से कंपेयर करता हूँ अपने मेन फुटेज से, यहाँ से वन, यहाँ से टू, देखो कितना फर्क आ चुका है अभी इतने करने में। अब देखो ये सब तो बाद में देखेंगे कि कितना क्या करना है, ये सब बाद में। इसको क्या करेंगे ना, ये बहुत ज़्यादा अभी ये है, आ, हार्ड है, तो इसको थोड़ा सा ब्लर करेंगे। ये वाला लाइन रहने देंगे लेकिन थोड़ा सा ऐसे ब्लर कर देंगे, इसको भी थोड़ा सा ब्लर कर देंगे लेकिन लाइन रहने देंगे, क्योंकि ये माउथ के पास वाला लाइन हमेशा रहता ही है। अब देखो ये आई के पास का ना जो भी रिंकल्स है उनको पहले रिमूव करेंगे, तो उसके लिए मैं हॉरिजेंटल वाला कोई भी कर लूंगा। तो हॉरिजेंटल वाले के लिए हम लोग ये वाला सेटअप ले लेते हैं, कंट्रोल सी, नीचे करता हूं ऐसा कंट्रोल भी, ऐसे, ठीक है। इसको हॉरिजॉन्टल करने के लिए क्या कर सकते हैं, देखो ये शायद हमारा हॉरिजॉन्टल पे ही सेट है, तो देखो ये सारे जो हमारे रिंकल्स हैं ये जा रहे हैं अभी फिलहाल, ठीक है। तो इनको पहले रिमूव कर लेते हैं और अपने हिसाब से टेक्सचर्स देख लेते हैं कि कितना जाना चाहिए कितना नहीं जाना चाहिए। अब देखो यार ये बार बार ये दोनों को चेंज करना मेरे को काफ़ी ज़्यादा टफ पड़ रहा है, ठीक है। तो बार बार ऐसा कॉपी करना फिर पेस्ट करना मेरे को थोड़ा सा टफ कर पड़ रहा है ना, तो मैंने अपना एक नोड बना रखा है, ठीक है, मैं उसको यूज़ कर लेता हूँ। अब देखो वो नोड है कौन सा, एक बार मैं फाइल इंसर्ट कॉम्प नोड मैंने रखा है कहाँ पे, अब देखो ये तीन नोड है मेरे पास, ठीक है, जो कि मैंने आ, मतलब इन्हीं सारे सेटअप्स को यूज करके ये तीनों नोड बनाया, ठीक है। तो ये जो directional wrinkle remove है ना, ये ये वाला हमारा सेटअप है जो हमने डायरेक्शनल ब्लर यूज करके फ्लैटनेस यूज करके ये ये वाला है, ठीक है। ये वायर रिमूव फ्रॉम ब्लर वाला जो है ना, ये ये वाला हमारा है, ठीक है, ये जो हम लोग यूज करते हैं मर्ज माइनस प्लस या फिर फ्रॉम वाला मेथड, ठीक है। और ये जो लीनियर रिमूव है ना, ये भी यही है, यही वाला मेथड है, लेकिन हम लोग हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल सब रिमूव करने के लिए यूज करेंगे। देखो मैं एक बार यूज करके इसको दिखाता हूँ, ठीक है। ये वाला हमारा है, ठीक है। मैं यहाँ से वन करता हूँ, यहाँ से टू करता हूँ। फिलहाल इनको मैं डिसेबल कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ से करता हूँ वन, यहाँ से करता हूँ टू। देखो कोई चेंजेस नहीं दिख रहा है। इसके सेटिंग्स में हम लोग जाएंगे ना, मैं फिलहाल इसको वन कर लेता हूँ। तो इसके सेटिंग्स में जाए तो हमें दो स्लाइडर मिल रहे हैं, ठीक है। हमें वर्टिकल रिमूव करना है कि हॉरिजॉन्टल रिमूव करना है। देखो मैं हॉरिजॉन्टल वाला अगर बढ़ाता हूँ ना तो आपको दिख रहा होगा फर्क, वन टू। देखो जो भी हॉरिजॉन्टल लाइंस है ना वो रिमूव हो रहे हैं, ठीक है। मैं इसको जीरो कर देता हूँ और वर्टिकल वाला बढ़ाता हूँ, ठीक है। वर्टिकल वाला ऐसे बढ़ाता हूँ ना, तो अब देखो क्या हो रहा है, वन टू। जो भी वर्टिकल लाइंस है ना, देखो यहाँ पे वर्टिकल लाइंस जहाँ पे भी है वो ब्लर कर रहा है। देखो यहाँ पे भी जो भी आ, है वो ब्लर कर रहा है। तो ये इस तरीके से काम आएगा, ठीक है। इसको मैं फिलहाल साइड करता हूँ, तो इसमें हॉरिजॉन्टल वर्टिकल का मैंने कंट्रोल दे रखा है। ये हमारा देखो wrinkle remove from blur है, ठीक है। ये हमारा वही वाला मेथड है फ्रॉम वाला, लेकिन इसमें मैंने दो इस तरीके से स्लाइडर एक ही में दे दिए हैं। इसमें दोनों को अलग अलग छेड़ना पड़ता था, टेक्सचर और ये। यहाँ पे भी वही है, देखो टेक्सचर और ब्लर। अब देखो यहाँ पे समझ नहीं आ रहा है, तो मैं क्या करता हूँ ना, आपको दूसरे वाले फुटेज से दिखा देता हूँ। देखो ये वाला हमारा फुटेज था ना, इस पर मैं एक बार जल्दी जल्दी दिखा देता हूँ क्या क्या काम करता है तीनों नोड। लीनियर wrinkle remove, ये हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल करेगा। देखो वन मैं करता हूँ यहाँ से, टू यहाँ से करता हूँ। यहाँ पे देखो अगर मैं सिर्फ इसको बढ़ाऊंगा तो देखो ये वाला हमारा लाइन स्मूथ हो गया, ठीक है। इसको मैं जीरो करता हूँ, अगर सिर्फ इसको बढ़ाऊंगा तो देखो जो भी वर्टिकल लाइंस है ना, जैसे कि यहाँ पे देखो वर्टिकल लाइन है, यहाँ पे वर्टिकल लाइंस है, यहाँ पे वर्टिकल लाइंस है, ये सब हमारे स्मूथ कर देगा, ठीक है। तो ये आप समझ गए, इसको भी मैं जीरो कर देता हूँ। तो ये वाला जो है ना लीनियर wrinkle remove, ये मैं अपने फुटेज के साथ आपको स्क्रिप्ट में दे दूंगा, ठीक है। ये दोनों क्या है ना, मैंने न्यूकपीडिया पे अपलोड कर रखा है, तो वहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, मैं बता दूंगा कौन सा वाला है। फिलहाल ये देखते हैं, ये वाला हमारा जो है वो हमारा फ्रॉम वाला मेथड है, माइनस प्लस वाला। देखो कैसा काम करता है, वन टू। फिलहाल दोनों को मैं जीरो करता हूँ। तो हम लोग पहले क्या करते थे, फ्लैट करते थे, वैसे हम देखो यहाँ पे फ्लैट कर लिया। अब वापस से हमें कितना टेक्सचर चाहिए इसके लिए ऊपर वाला बढ़ाएंगे, तो देखो कितना टेक्सचर चाहिए, वन टू। अब इस पे जो भी मास्क लगाएंगे, यहाँ से देखो जैसे मैं कि मास्क लगा देता हूँ इस वाले एरिया पे, तो इस वाले एरिया पे काम करेगा। यहाँ पे एक ब्लर हम लोग लगाते थे, इसी तरीके से यहाँ पे ब्लर लगा सकते हैं। देखो टू वन, ठीक है। तो ये आप समझ गए। वही हमारा डायरेक्शनल ब्लर भी वैसे हम जो डायरेक्शनल वाला यूज कर रहे हैं ना, वन टू करते हैं। अब देखो यहाँ से पहले तो मैं दोनों को जीरो करता हूँ, सबको जीरो करता हूँ, ठीक है, सबको जीरो किया। सबसे पहले तो हम ब्लर बढ़ाते हैं, तो ब्लर बढ़ाते हैं यहाँ पे, देखो ब्लर मैंने बढ़ाया इतना, ठीक है। ब्लर बढ़ाने के बाद मैं वापस से टेक्सचर लेके आऊंगा, कितना मुझे टेक्सचर चाहिए, मान लो मुझे इतना चाहिए टेक्सचर, ठीक है। अब देखो अलग अलग डायरेक्शन में है हमारे बहुत सारे रिंकल्स, जैसे कि ये देखो इस डायरेक्शन में है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ये वाला जो है ना, इसको रोटेट करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि कौन सा वाला, देखो ये वाला रिमूव हुआ ना इस डायरेक्शन में। अब इसी पे Roto लगा लेंगे और बस यहाँ पे Roto ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से। देखो ये हमारा रिमूव हो जाएगा। तो ये तीनों आप यूज करोगे ना तो बहुत जल्दी जल्दी स्क्रिप्ट में काम कर सकते हो, उतना लंबा चौड़ा चीज है, आपको कॉपी पेस्ट नहीं करने पड़ेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आया हूँ, इसको फिलहाल कर लेता हूँ डिलीट। अब आगे से मैं जो भी स्क्रिप्ट में यूज करूंगा ना, यही तीनों नोड आपको यूज करके दिखाऊंगा, ऐसे मेरा स्क्रिप्ट इतना लंबा नहीं होगा, ठीक है। आप लोग भी चाहो तो बाद में आप डाउनलोड कर सकते हो। देखो ये वाला मैं लीनियर wrinkle remove आपको दे दूंगा फुटेज के साथ डाउनलोड लिंक में। ये wrinkle remove from blur जो है ये आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, आपको सीधे न्यूकपीडिया पे जाना है। देखो न्यूकपीडिया पे आने के बाद ऊपर में जो सर्च बटन है वहां पे आप simply W R I N K L E wrinkle search करो। तो देखो जैसे रिंकल सर्च करोगे ना तो आपको दो चीजें यहाँ पे दिख जाएंगे। देखो wrinkle remove from blur and directional wrinkle remove, तो ये दोनों आप क्लिक करके वहां से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। ये दोनों मेरा ही बनाया हुआ है, ठीक है। तो डाउनलोड कर लेना, आप फिर यूज कर पाओगे। वापस से यहाँ पे आ जाते हैं, तो देखो हम लोगों ने यहाँ तक तो कर लिया था टू, और यहाँ से हम लोग कर लेते हैं वन।
यहाँ तक काम हो गया था। अब आई के ये सारे वाले जो भी आ, हमारा रिंकल्स है उनको रिमूव करना है, तो सबसे पहले मैं यूज करता हूँ ये वाला, इसको मैं साइड में करके रखता हूँ, ठीक है, ऐसा करके कॉपी करके पेस्ट। आप इसको सेव भी कर सकते हो। जैसे देखो मैं यहाँ पे टैब प्रेस करता हूँ और यहाँ पे W R I N K L E कुछ सर्च कर रहा हूँ, देखो नहीं कुछ आ रहा है ना, तो आप चाहो ना तो इन तीनों को सेव कर सकते हो, ठीक है। इसको सेव कैसे करेंगे, देखो इसको मैंने सेलेक्ट किया, अभी देखो ये वाला सेलेक्ट किया, राइट क्लिक किया, यहाँ पे आप जाओगे तो नीचे में आएगा ऑप्शन क्रिएट का। क्रिएट देखो कहीं पे दिखेगा आपको टूल सेट में, टूल सेट में जाओगे और यहाँ पे क्रिएट का ऑप्शन जाएगा। क्रिएट में यहाँ पे इसका नाम दे दो, क्या सर्च करना है तो W R I N K L A wrinkle underscore R E M O V remove underscore from score B L U R, ठीक है। मैं यहाँ पे इस तरीके से दे देता हूँ, ठीक है। मैंने इसको क्रिएट कर लिया। अब देखो मैं इसको डिलीट भी कर देता हूँ, उसके बाद मैं टैब प्रेस करके W R I N K L E, देखो ये हमारा ऐसा करके ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। देखो ये लीनियर wrinkle remove मैंने सेव नहीं कर रखा है, मैं इसको भी सेव कर लेता हूँ। ये दोनों का वैल्यू जीरो कर देता हूँ, उसके बाद मैं सेव करूंगा तो क्या होगा कि हमेशा जब भी लूंगा तो जीरो वैल्यू पे आएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ से right click, create tools, tool sets, create, यहाँ पे मैं इसका नाम दूंगा linear underscore wrinkle underscore remove, ठीक है। अब मैं इसको भी डिलीट कर सकता हूँ चाहूँ तो, देखो वापस से लूंगा तो देखो लीनियर wrinkle remove आ गया, ठीक है। ये भी मैंने कर लिया, ये भी मैंने कर लिया। यहाँ पे एक ये ये बच गया, देखो डायरेक्शनल नाम से मैंने कुछ नहीं किया है, देखो डायरेक्शनल नाम से कुछ नहीं है, तो इसको भी हम लोग सेव कर लेते हैं। यहाँ से मैं यहाँ से right click, tool set, create, directional wrinkle remove, ठीक है। इतना लंबा मैंने नाम दिया है, ठीक है, कोई बात नहीं, मैंने इसलिए ऐसा नाम दिया है क्योंकि नाम से ही अपना पता चल जाए कि क्या काम है उसका, ठीक है। तो मैं अभी मुझे क्या चाहिए, अभी मुझे लीनियर वाला चाहिए, ठीक है, सिर्फ हॉरिजॉन्टल करना है। तो मैं यहाँ से टैब सर्च करूंगा, L I N E, linear wrinkle remove आ गया। मैं इसको सिंपली ऐसे कनेक्ट करूंगा अपने स्क्रिप्ट में, यहाँ से टू करता हूँ, यहाँ से वन करता हूँ, टू वन, यहाँ पे अपना सेटिंग्स खोल लेता हूँ। अब अभी देखो कोई चेंजेस नहीं दिख रहे हैं क्योंकि वैल्यूज दोनों जीरो है। तो पहले मैं इसको ब्लर करता हूँ, तो देखो ये हमारा वर्टिकल जा रहा है, हमें हॉरिजॉन्टल वाला चाहिए तो मैं इस ऊपर वाला बढ़ाता हूँ, कितना चाहिए उसके हिसाब से मैं यहाँ से ऐसे कर सकता हूँ। मुझे और भी थोड़ा चाहिए तो मैं थोड़ा सा और ब्लर कर देता हूँ। अब देखो इतना हमारा ये सारा इस तरीके का हो गया, ठीक है। अब हमें Roto अपना चाहिए होगा, तो Roto हमारा यहाँ पे है इसका, तो मैं यहाँ से एक Roto ले लेता हूँ आई वाला। ये आई वाला किस में है, ये वाला है, तो यहाँ से मैं करता हूँ कॉपी, यहाँ से एक Roto नोड लेता हूँ और इसके अंदर मैं ऐसे करके पेस्ट कर देता हूँ। और ये वाला हमें नहीं चाहिए, तो मैं इसको कर दूंगा डिलीट। अब देखो यहाँ से टू करता हूँ, यहाँ से वन करता हूँ, तो देखो आई का जो भी हॉरिजॉन्टल वाला था वो रिमूव हो गया, ठीक है। इस लेफ्ट साइड का आई का भी देख लेता हूँ, उधर वाला भी अगर रिमूव हो जाए तो ठीक है। ये वाला हमारा, ये वाला पूरा आई, ठीक है। कॉपी यहाँ से इस वाले Roto में डाल दूंगा, पेस्ट। अब देखो थोड़ा बहुत इसने यहाँ पे भी इफेक्ट किया है जो कि मुझे ठीक लग रहा है। तो इस तरीके से ये देखो ये हमारा आई वाला हो गया। अब देखो इस आई में इस डायरेक्शन में भी कुछ कुछ है, कुछ कुछ इस डायरेक्शन में, तो वो सब हम लोग डायरेक्शनल वाले से रिमूव कर लेंगे। तो देखो ये हमारा एक इतना छोटा सा में ये हमारा हो गया डन। फिर एक और लेंगे, अभी हमें डायरेक्शनल चाहिए तो मैं सर्च करता हूँ D I R E C directional wrinkle remove. मैं यहाँ से ऐसे कनेक्ट करूंगा, यहाँ से टू करता हूँ, यहाँ से वन करता हूँ। तो देखो किस डायरेक्शन में हमें अभी ये इस डायरेक्शन वाले सारे रिंकल्स रिमूव कर रहा है, ठीक है। तो मैं ये वाले अगर रिमूव करना चाहता हूँ ना, तो मैं इसका सेटिंग्स में जाऊंगा और यहाँ से एंगल चेंज कर दूंगा। अब देखो ये वाला हमारा सारा चला गया, इधर का भी चला गया। तो मैं यही वाला Roto जो है ना सेम इसमें भी ऐसे कनेक्ट कर देता हूँ, यही Roto. तो अब देखो टू वन ये सारे डायरेक्शंस के चले गए। एक और मुझे डायरेक्शन चाहिए तो मैं कंट्रोल सी करता हूँ, कंट्रोल we करता हूँ और यहाँ से वन करता हूँ, यहाँ से टू करता हूँ। इस बार ना मुझे ये वाला डायरेक्शन का रिमूव करना है, तो मैं ये वाला के देखता हूँ। देखो ये वाला रिमूव हो रहा है। मैं अब ऊपर वाला वैल्यूज थोड़ा मुझे ये ठीक लग रहा है आई थिंक, नहीं थोड़ा सा टेक्सचर और लेके आ जाते हैं और थोड़ा सा फ्लैट कर देते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा फ्लैट नहीं हो, होना चाहिए ना, तो फ्लैटनेस मैं कम ही रखता हूँ, ठीक है। फ्लैटनेस मैं कम रखता हूँ और इसको थोड़ा ब्लर कर देते हैं, ठीक है। इसको लेकिन ब्लर करेंगे तो ये पूरा आई को हम नहीं डाल पाएंगे, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ ना, थोड़ा टेक्सचर बैक ही लिया था हूँ, अब ये पूरा इसी में डाल देते हैं। ये लेकिन बहुत ज़्यादा कम नहीं हुआ, मुझे और थोड़ा ब्लर करना पड़ेगा। अब देखो मैं यहाँ से ऊपर से वन करता हूँ, यहाँ नीचे से टू करता हूँ, तो देखो इस डायरेक्शन में भी ऊपर में जो भी थे ना वो हो गए। लेकिन देखो यहाँ पे मैंने कोई भी ब्लर नहीं दिया, तो यहाँ पे एक ब्लर देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये देखो शार्प लाइन हमारा आ रहा है आई के पास।
अब यहाँ से मैं टू करता हूँ और चल एक अपने फुटेज से करता हूँ one one two one two, ठीक है। तो ये जो जो है ना हमारा ज़्यादा फ्लैट हो जा रहा है, क्यों? क्योंकि यहाँ तक ठीक था, ठीक है। ये जो डायरेक्शन हम लोग लगा रहे हैं ना, तो ये हम लोग इस Roto में नहीं लगाएंगे। हम लोग क्या करेंगे ना, इसके लिए सेपरेट एक Roto कर लेंगे, ठीक है। तो मैं ये वाला Roto नोड ऐसा ले लेता हूँ और इसको एडिट करके सिर्फ रिंकल्स पे डाल देते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ से ऐसे इनको करता हूँ डिलीट, यहाँ से इनको करता हूँ डिलीट, और इसको ऐसे नीचे लेके आ जाता हूँ, ठीक है। ये मुझे ठीक लग रहा है ऐसा कर देने पर, तो बाकी एक्स्ट्रा एरिया का डिटेल हमारा नहीं जाएगा। एक बार मैं इसको ऑफ कर लेता हूँ, अलग अलग फ्रेम्स पे चेक कर लेता हूँ। अब देखो ये हमारा थोड़ा मूव हो रहा है, तो हमको इसको प्रॉपर Roto करके लाना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं इसको जल्दी जल्दी Roto कर लेता हूँ। देखो तो इस तरीके से हम लोगों ने इतना रिमूव कर लिया। अभी ये वाले सारे जो भी आपको अगर यहाँ पे कम करना है, थोड़ा सा रिवील करना है, देखो यहाँ पे ये जो फ्लैटनेस है ना थोड़ा ज़्यादा रिमूव हो गया है, तो मैं चाहता हूँ ना कि थोड़ा सा आई का फ्लैटनेस कम कर दूँ। तो आई का फ्लैटनेस वाला देखते हैं कौन सा है। S R I side smoothness है, एस आर एक बार ऐसे डिजेबल करके देखेंगे ना तो हमें समझ में आ जाएगा। ये देखो इधर का एरिया का है, ठीक है, एस आर आई फ्लैट ये वाला है शायद, हाँ ये वाला है, देखो देख रहे हो। तो ये हमें क्या करना पड़ेगा ना, इसका वैल्यू फ्लैटनेस का थोड़ा सा वैल्यू कम करना पड़ेगा। ये मुझे थोड़ा ठीक लग रहा है, यहाँ पे थोड़ा बहुत रिंकल्स अंदर की तरफ धसा हुआ होना ही चाहिए, ठीक है। ज़्यादा हो गया, ठीक है, इतना ज़्यादा नहीं, इतना मुझे ठीक लग रहा है। थोड़ा सा आई यहाँ पे अंदर की तरफ होना चाहिए, तो ये मुझे ठीक लग रहा है। ये वाला हम हमने किस लिए यूज़ किया था, इस रिंकल्स के लिए, तो इसका Roto हमें चाहिए होगा, ठीक है। तो हम लोग सिलआउट में इसका Roto कर लेंगे, ठीक है। आप इसका Roto कर लो प्रॉपर इसका, और ये वाले जब हमें रिमूव करने होंगे तो देखो इसका फिलहाल मैं डिलीट कर लेता हूँ, बाद में अगले क्लास में मैं कर लूँगा। ये वाला हमें रिमूव करना होगा तो हम लोग ले लेंगे लीनियर वाला, लीनियर wrinkle remove, इस यहाँ पे ऐसा लगाएंगे, ठीक है। ये मैं करता हूँ टू, और ये वाला हमारा वर्टिकल है ना, तो हम लोग वर्टिकल के लिए ये वाला बढ़ाएंगे, तो देखो ये वाला हमारा ऐसे चला जाएगा।
थोड़ा सा और हाँ इतना मुझे ठीक लग रहा है। अब यहाँ से इसके लिए प्रॉपर इसका Roto वाला ले लेंगे। देखो हमारा किसी ना किसी में Roto होगा ही इसका, ये वाला लेयर में कॉपी यहाँ से कर लेते हैं पेस्ट, ये वाला हम लोग हटा देते हैं फिलहाल, और ये वाला हमारा मास्क चला जाएगा इसमें। तो ये हमारा इस तरीके से देखो इतना थोड़ा सा हमने इसको कम कर लिया। तो देखो अब हम लोग फाइनल इतना तक आ गए हैं। अब देखो जो भी आप लोग करते जाओ ना काम, उसको आप बैकड्रॉप से बनाते जाना कि कौन सा एरिया क्या है, ठीक है। फिलहाल हम लोग देख लेते हैं अभी तक हमारा कितना चेंजेस आया है। देखो अभी तक हमने इतना इसका स्मूथनिंग कर लिया है, ठीक है। अभी भी देखो इसका एज काफी ज्यादा कम हो गया, आई थिंक इसमें बहुत ज्यादा लग रही है, अभी 10 से 15 साल तो इसका एज कम हो ही गया, ठीक है। तो इसी तरीके से हम लोग करते जाएंगे करते जाएंगे, अभी आगे बहुत सारा काम बचा हुआ है, वो सब भी करेंगे तो धीरे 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 बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा। आई थिंक फेस पे अभी देखो ये थोड़ा सा ये वाला रिमूव, ये वाला तो आपको पता ही होगा कैसे रिमूव होगा। सिंपली आपको ये directional wrinkle remove लेना है, ठीक है। ऐसे हमने लिया directional wrinkle remove, और ये देखो इसका हमारा पास Roto भी है, तो Roto ये वाला Roto ले लेंगे, कॉपी, यहाँ से मैं एक Roto नोड में पेस्ट कर लेता हूँ और यहाँ से ऐसा मास्क डाल देंगे, यहाँ पे देखेंगे, ठीक है, 2 1। अब देखो यहाँ पे मैं सबसे पहले तो इसका एंगल चेंज करता हूँ। देखो इस एंगल पे ना ये देखो ये सारे रिमूव हो गए। अब यहाँ पे फ्लैटनेस और ये सब ब्लर आप बाद में देख सकते हो कितना आपको चाहिए। मुझे लगता है इतना ठीक रहेगा। और ये Roto पे हमें थोड़ा ब्लर देना पड़ेगा, तो Roto पे हम लोग थोड़ा सा ब्लर दे देते हैं ताकि ये जो ये जो हार्ड वाला मैट लाइन है ना वो ऐसे सॉफ्ट हो जाए। तो देखो यहाँ पे इस तरीके से था, ये स्मूथ होके ऐसे हो गया, देख रहे हो। और यहाँ जो अपना हेयर था ना देखो वैसा का वैसा ही रह गया, और ये हमारा नीचे वाला रिमूव हो गया। तो देखो कितना सही काम किया इसने। अब देखो अलग अलग फ्रेम्स पे भी एक बार चेक कर लेते हैं। देखो यहाँ भी इसने ये अच्छा खासा रिमूव हो गया है। और फर्स्ट फ्रेम्स पे देख लेते हैं, यहाँ भी काफी ठीक लग रहा है। तो अब देखो 2 और 1 कितना अच्छा लग रहा है।
अब देखो इसके लेफ्ट आई पे थोड़ा बहुत नीचे में काम है, तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा बहुत डायरेक्शनल ब्लर से कर लेंगे। देखो एक और डायरेक्शनल ब्लर मैं लेता हूँ और इसको यहाँ से ऐसे लगाता हूँ, यहाँ से वन, यहाँ से टू। अब इस डायरेक्शन में देखो ये वाला जो है ना हमारा थोड़ा सा ब्लर हो रहा है, तो इसको प्रॉपर देख लेते हैं कौन से डायरेक्शन में ये हमारा जाएगा। वन वन टू। आप ये भी ट्राई कर सकते हो, नहीं तो हम लोग वो normal wrinkle from blur use कर लेते हैं, देख लेते हैं। देखो यहाँ पे मेरे ख्याल से इससे चला जाएगा। तो देखो इतना है, इतना के लिए हम लोग फिर इसका प्रॉपर Roto कर लेंगे, Roto कर लेंगे तो ये काफी ठीक लगेगा इस तरीके से। अब देखो वन टू, देखो यहाँ से ऐसे थोड़ा सा इसको ज्यादा डार्क है ना उसको हटा देंगे और यहाँ पे एक Roto डाल देंगे ना ब्लर, तो ये हमारा सही हो जाएगा ऐसे। तो ये अब हमारा ठीक लगेगा यहाँ से। तो इसी तरीके से प्रॉपर Roto आपको एनिमेट रहना चाहिए। तो धीरे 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 करते करते इतना रिजल्ट अभी आ गया है। और फिर हम लोग आगे जाके नेक पे काम करेंगे, उस नेक को कैसे फिर सही करेंगे। देखो अब इसमें क्या क्या काम करेंगे, एक तो इतना हो ये सब सब skin स्मूथ हो जाने के बाद इसका जो होत है ना उसको भी थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे, ठीक है। होठ स्मूथ करने के बाद ये जो आई का वाइट एरिया है ना उसको थोड़ा सा Roto करके सीसी करके थोड़ा सा वाइट, ज़्यादा वाइट कर देंगे। ज़्यादा वाइट करने के बाद आप देखो चिन क्या होता है ना, जो ओल्ड हो जाते हैं उनके चिन थोड़ा सा ऐसा लटक जाते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग स्प्लाइन रैप से थोड़ा सा गोल कर देंगे, थोड़ा सा सही कर देंगे, ठीक है। फिर ये सारे जो भी आपको रिंकल्स दिख रहे हैं ये सारा रिमूव करने के बाद ये प्रॉपर आ, ये सब भी रिमूव कर देंगे। ये जो दिख रहा है आपको loose skin, loose skin remove कर देंगे। और यहाँ पे देखो यहाँ पे बहुत ज़्यादा डीप है यहाँ पे, तो इसको भी फ्लैट थोड़ा सा करेंगे तो ये हमारा सही लगने लगेगा। अब देखो फेस हमने फ्लैट किया तो इस तरीके से दिखने लगा, वैसे ही हम लोग फिर नेक फ्लैट करेंगे तो वो भी अच्छा दिखने लगेगा, ठीक है। तो फिलहाल आप लोग इतना करो इस क्लास में, अगली क्लास में आगे की चीज़ें बताता हूँ। और हाँ देखो यहाँ पे अभी यहाँ पे भी हमारे रिंकल्स है ईयर पे, तो ये हमारा वर्टिकल वाला से चला जाएगा। देखो वर्टिकल वाला हम लोग यूज़ करते हैं, आम, ये वाला हमारा Roto है ना, हाँ, तो यहाँ पे हम लोग वर्टिकल वाला यूज़ कर लेते हैं। यहाँ से मैं Roto कंट्रोल भी करता हूँ और ये वाला नहीं, इसको हटा देता हूँ। एक लेते हैं लीनियर, मैं यहाँ से ऐसे कनेक्ट करता हूँ, इसको इसमें डाल देता हूँ और वन टू, ये वाला हम लोग हॉरिजॉन्टल नहीं वर्टिकल बढ़ा रहे हैं ना। देखो देखो यहाँ पे ये रिंकल्स था, इसको हम लोग थोड़ा सा बढ़ाएंगे तो ये देखो रिंकल्स फ्लैट हो गया, ठीक है। इसमें ब्लर डाल देंगे थोड़ा तो ये हमारा सही हो जाएगा। देखो अब ये भी हमारा फ्लैट हो गया। तो ईयर पे भी आपको फ्लैट कर लेना, ये सब थोड़ा बहुत अगर आपको लगता है तो आप फ्लैट कर लेना। अब हमारा फाइनल इतना आ जाएगा आउटपुट। हाँ, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा काम है, बहुत सारे, पता नहीं कितने क्लासेस लग जाएंगे इसको कंप्लीट करने में। देखते हैं कितने क्लास लगते हैं। फिलहाल आप भी वैसे ही मेरे साथ साथ करते जाओ, आपका जब फाइनल जब हो जाएगा ना, फाइनल देखो आउटपुट तो बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। इसको I think ऐसा तो यूट्यूब पे आपको नहीं दिखेगा इस तरीके का आ, बताया हुआ, ठीक है, पूरा यूट्यूब पे नहीं होगा। और बस देखते रहो Roto and Paint Academy YouTube channel. जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लो, लाइक करना भूलना मत, कमेंट भर भर के करो और शेयर करते रहो। बाकी देखते रहो Roto and Paint Academy YouTube channel. Thank you so much.